आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी donuts, जो कि सबको बहुत पसंद होता है, क्या बच्चे हों क्या बड़े हों, और खाने में भी बहुत सॉफ्ट रहता है। ईज़िली आप इसे घर पे बना सकते हैं। तो आइए देखते हैं इस रेसिपी को।
स्वागत है आपका Reema's north and south kitchen में। तो आइए आज की रेसिपी को हम शुरू करते हैं।
donuts बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बाउल ले लिया है। इसमें हम डाल देंगे वन फोर्थ कप भरकर मिल्क। ये रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ मिल्क है। इसी के साथ एक टीस्पून हम डाल देंगे इसमें Powder Sugar. Powder Sugar डालने के बाद हाफ टेबल स्पून इसमें हम डाल देंगे Active Dry Yeast. ये किसी भी शॉप पर आसानी से मिल जाएगा आपको। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। जो यीस्ट है वो अच्छे से मिल्क में मिक्स हो जाना चाहिए। ये देखिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसको ढककर रख देंगे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। इधर मैंने एक बाउल और ले लिया है। इसमें हम डालेंगे दो कप भरकर मैदा। मैदा डालने के बाद हम इसमें डालेंगे शुगर। ये Powder Sugar है। वन फोर्थ कप मैंने शुगर लिया है, वो भी इसमें ऐड कर दिया है। आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे नमक। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे। अगर आप चाहें तो डायरेक्ट छन्नी में भी निकाल के इसको छान सकते हैं, बट मैंने पहले बाउल में निकाल लिया है, फिर इसको छाना है। जैसे आपको अच्छा लगे वैसे आप कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। अच्छे से इसको हम छान लेंगे। जो भी इसमें नीचे का पार्ट बचेगा देख सकते हैं आप, शुगर वगैरह भी थोड़ी है इसमें, उसको हम फेंक देंगे। उसी बाउल में हम फिर से इसको डाल देंगे मैदे को। Donuts खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और अगर हम बाहर लेने जाएंगे तो थोड़ा कॉस्टली भी मिलता है, इसलिए आप इजीली घर पे इसे बना सकते हैं। ये देखिए इधर मैंने वन फोर्थ कप दही लिया है। ये भी रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ दही है। दही को हम मैदे के साथ अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे। हल्के हाथों से आप मिक्स कर दें इसे। दही जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा उस टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे जो ईस्ट पहले हमने मिक्स करके रखा है वो हम डालेंगे इसमें। ये देखिए ये मैंने ईस्ट भी इसमें ऐड कर दिया है। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे, क्योंकि पानी अभी हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। हमको ज़रूरत होगी तो हम पानी इसमें ऐड करेंगे। पहले आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए मैंने वन फोर्थ कप पानी लिया है। इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और आटे को हम मिक्स करते जाएंगे। सब एक साथ पानी आपको नहीं डालना है क्योंकि आटा गीला भी हो सकता है और अगर बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा तो आपको हैंडल करने में थोड़ा सा मुश्किल आ सकती है।
ये देखिए, मैंने एक टीस्पून बाद में फिर से पानी इसमें ऐड किया है, क्योंकि आटा थोड़ा सॉफ्ट रहता है donut का। वन फोर्थ कप प्लस एक टीस्पून पानी यूज़ हुआ है। अब मैंने इसको किचन काउंटर पे अपने निकाल लिया है। अब इसको हम हाथों से अच्छे से रगड़ते हुए मिक्स करेंगे, क्योंकि ये जो अभी स्टिकी सा डो है, ये नॉन स्टिकी सा डो हो जाना चाहिए हमारा, मतलब हाथों में नहीं चिपकना चाहिए। देख सकते हैं, इसको मसलते हुए कम से कम मुझे पाँच मिनट हो गए हैं। अभी आप देख सकते हैं डो हमारा थोड़ा अच्छा हो गया है, मतलब चिपक नहीं रहा है। इसमें हम ऐड करेंगे टू टेबल स्पून रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ, मतलब सॉफ्ट बटर। ये Salted Butter मैंने लिया है, आप चाहे तो बिना सॉल्ट वाला बटर भी ले सकते हैं। ये देखिए, इसमें से आधा चम्मच मैंने बटर निकाल लिया है, मैं भूल गई थी, वो हम बाद में ऐड करके फिर से मिक्स कर देंगे लास्ट में। तो आपको बटर और मैदे को अच्छे से मिक्स करना है। आपके हाथों में बटर नहीं लगना चाहिए, मतलब आटे में बटर नहीं दिखना चाहिए, वो पूरी तरीके से मैदे में अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। इस काम में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि ये आटे को मिक्स करने में और फिर से इसको नॉन स्टिकी बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है। ईस्ट वाले donut में आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है। अभी ये देखिए, मैंने बचा हुआ बटर भी इसमें ऐड कर दिया है। फिर से हम इसको हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे कि बटर हाथों में नहीं लगना चाहिए और मैदे में बटर नहीं दिखना चाहिए। बटर बिल्कुल मैदे में अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। ये देखिए, डो हमारा रेडी हो गया है, बहुत अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। इस तरीके से आप खींचेंगे तो ये टूटेगा नहीं जल्दी से, यानी कि डो हमारा बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी हो गया है, देख सकते हैं आप। और इस तरीके से हाथों से उठाएंगे तो ये ट्रांसपेरेंट सा दिखेगा और ये फटेगा नहीं जल्दी से बीच में से। देखिए, देख सकते हैं ना आप, जल्दी से नहीं फट रहा है, यानी कि ये डो हमारा donut के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक बाउल में रखेंगे। देखिए, मैंने इधर एक बोल ले लिया है, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल से हम बोल को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे, जिससे कि मैदा इसमें चिपकेगा नहीं। अब हम क्या करेंगे, मैदे वाला डो ले लेंगे, इस तरीके से फोल्ड करते हुए इसको हम राउंड शेप दे देंगे और बोल में रख देंगे। कम से कम एक घंटे के लिए आप गर्म प्लेस पे इसको रख दें, मतलब इसको आपको फ्रिज में नहीं रखना है, ऐसे ही आप रख दें अच्छे से ढक करके, जब तक ये डबल साइज़ में ना हो जाए। डबल साइज़ में होने के बाद हम इसका donut रेडी करेंगे। ये देखिए, कम से कम एक घंटे के बाद हम इसको ओपन कर रहे हैं। ये देखिए, कभी-कभी अगर मौसम ठंडा है तो थोड़ा सा टाइम भी लग सकता है। ये अच्छे से डबल साइज़ का हो गया है, देख सकते हैं ये बोल से बाहर भी आ गया है। हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा के इसकी गैस को हम निकाल देंगे। अब हम क्या करेंगे, किचन काउंटर पे थोड़ा सा हम मैदा डालेंगे, जिससे कि ये चिपके नहीं और हैंडल करने में आसानी हो आपको। मैदा डालने के बाद अब हम क्या करेंगे, डो को निकाल लेंगे और इसको हम शेप देंगे।
केयरफुली आप मैदे को निकालें क्योंकि ये ज़्यादा सॉफ्ट है। इस तरीके से निकाल के हम ऊपर से भी इस पर थोड़ा सा मैदा छिड़क देंगे, जिससे कि ये आपके हाथों में या बेलन पे ना चिपके। हाथों से इस तरीके से हम थोड़ा सा इसको फैला देंगे पहले। ये देखिए, फैलाने के बाद हम इसको अब बेल लेंगे। थोड़ी सी मोटी टाइप की आपको रोटी इसकी बनानी है, पतला नहीं बेलना है, donut थोड़ा सा मोटा रहता है। ये देखिए, इस तरीके से आप इसको जितना बड़ा ये बेल सके उतना बड़ा आप बेल लें। ये देखिए, इतनी थिकनेस आपको इसकी रखनी है, इतना मोटा आपको रखना है इसे। अब हम क्या करेंगे, इसको कट करेंगे। कट करने के लिए मैंने एक ग्लास लिया है। आपको अगर थोड़ा बड़ा चाहिए तो आप थोड़ा सा बड़ा कटोरी या ग्लास ले सकते हैं, जो आपके पास इजली घर पे अवेलेबल हो। अब इसको हमें कट करने के बाद बीच से होल भी हमें इसका कट करना है। उसके लिए आप केक की नोज़ल होती है वो ले सकते हैं या कोई भी छोटी बॉटल का ढक्कन ले सकते हैं, उससे आप इसको कट कर सकते हैं, ईजिली कट हो जाएगा। या donut कटर भी आता है, अगर वो है आपके पास तो उससे भी कट कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हम बीच में सभी में होल बना देंगे। और ये जो बीच का पार्ट है इसको भी आप फ्राई कर सकते हैं चाहे तो, लेकिन मैं उसे फ्राई नहीं करूँगी, फिर से उसका donut बनाऊंगी जो इसका एक्स्ट्रा पार्ट निकलेगा। जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको आप केयरफुली निकाल लें। ये देखिए, ये ज़्यादा सॉफ्ट है इसलिए आप संभाल के निकालें। बचे हुए आटे का भी हम बाद में donut बनाएंगे। ये अब हम इन सभी donuts को एक बटर पेपर पर रखेंगे। एक प्लेट ले लें आप या ट्रे ले लें, उसमें बटर पेपर लगा दें और उस पर आप donut को रख दें। अब हमें इसकी सेकेंड प्रूफिंग करनी है, मतलब दूसरी बार इसको अच्छे से फुलाना है। कम से कम 20 से 30 मिनट या 40 मिनट के लिए कम से कम आपको इसको प्रूफिंग के लिए रखना है। और एक गीले कपड़े से, मतलब हल्का सा गीला कपड़ा रहेगा, उससे आप ढक कर रखें, जिससे कि इसकी ऊपर की परत टाइट ना हो, मतलब कड़ी ना हो। ये देखिए, सेकंड टाइम की भी प्रूफिंग अच्छे से हो चुकी है, donuts अच्छे से फूल चुके हैं हमारे। अब हम क्या करेंगे, केयरफुली donuts को उठाएंगे, क्योंकि ये देखिए थोड़ा सा चिपक गया है, मैंने मैदा नहीं लगाया नीचे और आटा थोड़ा सा सॉफ्ट है। अगर आटा सॉफ्ट है तो आप क्या करें, मैदा थोड़ा सा नीचे छिड़क दें, फिर donuts को रखें, जिससे कि उठाने में आसानी हो। अब हम एक एक करके donuts को उठाते जाएंगे और ऑयल में डालते जाएंगे। ऑयल आपका ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम हॉट ऑयल होना चाहिए। और आप गर्म होने के बाद ऑयल को थोड़ा सा फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम donuts को फ्राई करेंगे। इस तरीके से स्पून से आप donuts के ऊपर थोड़ा सा गर्म ऑयल डालते जाएं, जिससे कि ये ऊपर से भी अच्छा सा शेप ले लेगा। देख सकते हैं ना, ये अच्छे से फूल रहा है। जो भी ये थोड़ा सा कम फूला है ये अच्छे से फूल जाएगा, कुछ भी टेंशन की बात नहीं है। और एक तरफ अच्छा कलर आने के बाद, लाइट गोल्डन कलर आने के बाद हम इसको पलट देंगे इस तरीके से। ये देखिए, दूसरे साइड भी अच्छा सा कलर आने के बाद हम donuts को निकाल लेंगे। ये देखिए, दोनों तरफ अच्छा सा कलर आ गया है। अब हम क्या करेंगे, एक छन्नी में निकाल लेंगे, जिससे कि इसका एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो पूरा निकल जाएगा। ये देखिए, इसी तरह से हम सभी donuts को फ्राई कर लेंगे। जो बचे हुए donuts हैं और जो भी आटा बचा हुआ है उसको भी हम फ्राई कर लेंगे बनाकर। donuts हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और ये अभी गर्म है। गर्म में ही आपको चॉकलेट लगानी है, यानी कि Chocolate Ganache लगानी है। ये मैंने एक वायर रैक ले ली है जो ओवन के साथ आती है। चॉकलेट लगाने के बाद हम इसको donuts को इस पर रख देंगे, जिससे कि एक्स्ट्रा जितनी भी चॉकलेट है वो निकल जाए प्लेट में। बहुत ईजिली है लगाना। इस तरीके से आप डिप कर लें और इसको वायर रैक पे रख दें। आप चाहे तो donuts को ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत तरीके से ये डेकोरेट किया जाता है अलग-अलग टेस्ट में। जैसा आपको पसंद हो वैसे आप इसको बना सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। एक एक करके सभी donuts पे हम चॉकलेट लगा देंगे और इस तरीके से मेरे पास कुछ स्प्रिंकल्स हैं वो भी हम इस पर लगा देंगे, जिससे कि ये देखने में अच्छा रहेगा और बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। ऐसा कलरफुल हम इसको donuts को बना देंगे तो बच्चे आराम से खा लेंगे। ये देखिए, मैंने प्लेट भी चेंज कर दी है क्योंकि ब्लैक donut ब्लैक प्लेट में दिख ही नहीं रहा था। ये देखिए, हमारे donuts रेडी हो चुके हैं। स्प्रिंकल्स भी मैं इस पे लगा दिया है। जो भी आपके पास हो वो आप लगा दें, या अगर ऐसे ही खाना चाहें तो आप ऐसे ही खा सकते हैं। donuts हमारे रेडी हो गए हैं। बहुत ही टेस्टी बना है। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। ये काफ़ी सॉफ्ट भी है। ईज़िली आप इसे घर पर बना सकते हैं। ये देखिए, अच्छे से अंदर जाली आई है, बहुत अच्छे से पका हुआ है ये। परफेक्ट donut बनके हमारे रेडी हो गए हैं। आप अपने बच्चों को बना के खिला सकते हैं, मेहमानों के सामने सर्व कर सकते हैं। छोटी मोटी पार्टी हो तो उसमें भी आप बना सकते हैं। बहुत ही अच्छे लगते हैं ये। रेसिपी आपको कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा इस रेसिपी को और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.